हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Edupur में। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी कल की वीडियो ba ke bad kya kare पसंद आई होगी। आज का हमारा टॉपिक है m.A ke bad kya kare। तो जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी जो जानना चाहेंगे कि m.A ke bad kya kare, what to do after M.A in Hindi. तो दोस्तों, m.A ke bad kya kare ये सवाल अक्सर स्टूडेंट्स के मन में आता है, लेकिन आपको बिल्कुल भी सोचने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमने इस वीडियो में आपकी इस समस्या का समाधान कर दिया है। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा कि m.A के बाद आपको क्या करना चाहिए। तो आप विद्यार्थी अपने लिए बेहतर भविष्य चुन सके, इसके लिए हमने अपने इस वीडियो में m.A के बाद Career Opportunities और m.A के बाद कोर्सेज के बारे में डिटेल में बताया है, तो वीडियो को एकदम लास्ट तक देखिएगा। तो अगर दोस्तों, अगर आप लोग m.A के बाद आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं और भविष्य में अपने लिए बेहतर जॉब सुरक्षित करना चाहते हैं तो m.A के बाद, अम, कोर्सेज और स्टडी आपको ज़रूर करनी चाहिए। अगर आपका लक्ष्य बैंक, रेलवे, पुलिस या भारतीय सेना आदि में नौकरी, अ, सरकारी नौकरी करना है तो m.A के बाद आपको तुरंत Government Job प्रिपरेशन में लग जाना चाहिए। जबकि अगर स्टूडेंट की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, यानी फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है, या फिर फ्यूचर में स्टडीज़ नहीं करना चाहता, तो उसे m.A के बाद जॉब शुरू कर देनी चाहिए। यानी m.A के बाद आप किसी भी छोटे स्क-, मतलब प्राइवेट सेक्टर से स्कूलों में अप्लाई कर सकते हैं, आसानी से आपको वहाँ टीचर्स की जॉब मिल जाती है। अब बात करते हैं m.A के बाद कोर्सेस, यानी वो कौन से कोर्सेस हैं या स्टडी हैं जो आप कर सकते हैं। m.A के बाद आगे पढ़ाई करना एक बहुत ही अच्छा फैसला है, क्योंकि इस पढ़ाई के माध्यम से आगे आपको आसानी से नौकरी भी मिल जाएगी। तो देखिए, पढ़ाई तो कभी नहीं रोकनी चाहिए। इंसान को ज़िंदगी में हर वक्त हर क्षण कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। और मेरे लिए तो पढ़ाई मेरा शौक़ है, मेरा, मेरी हॉबी है। हमारा पहला करियर ऑप्शन है बैचलर ऑफ एजुकेशन यानी बीएड। आप m.A के बाद बीएड कर सकते हैं। बीएड दो साल का, उम, डिग्री कोर्स है, जिसमें मुख्यतः बच्चों को पढ़ाने के अलग-अलग तरीके डेमो देकर सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है। तो m.A करने के बाद बीएड करने से पीजीटी भी कंप्लीट मानी जाती है। यानी m.A प्लस बीएड के बाद उम्मीदवार सरकारी और प्राइवेट दोनों तरह के स्कूल में बारहवीं तक के स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए योग्य हो जाते हैं। दूसरा करियर ऑप्शन है मास्टर ऑफ फिलॉसफी यानी एम फिल। एम फिल का कोर्स दो साल का होता है, जिसमें विद्यार्थी को थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों तरह का ज्ञान मिलता है, यानी दोनों तरह से आपको पढ़ाया जाता है। इसमें विद्यार्थी को अपने चुने हुए विषय में रिसर्च भी करनी होती है। एम फिल की स्टडी कंप्लीट करने के बाद स्टूडेंट किसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़कर रिसर्च कर सकते हैं या फिर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के साथ जुड़कर ऊंचे क्लास के बच्चों को पढ़ा भी सकते हैं, क्यों-, क्योंकि ये एक ऐसा, उम, सेक्टर है जहां आपको रिसर्च भी करने को मिलेगी, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसलिए आपके लिए, अ, एम फिल करके, अ, Career Opportunities बहुत ज़्यादा खुल जाती है। थर्ड ऑप्शन है डॉक्टर ऑफ फिलोसफी यानी पी एच डी।
पीएचडी एमफिल से ऊँचे लेवल की पढ़ाई होती है, यानी एमफिल पीएचडी से थोड़ा कम है। इसमें विद्यार्थियों को अपने चुने हुए विषय में थ्योरी पढ़ना होता है और रिसर्च पूरी करनी होती है। यानी अगर आपको सोशोलॉजी से पीएचडी करना है तो आपको सोशोलॉजी पढ़ना होगा और सोशोलॉजी से रिलेटेड रिसर्च भी पूरी करनी होगी। तो यह डिग्री कोर्स तीन से छः साल का होता है। विद्यार्थी जितनी जल्दी रिसर्च को पूरा कर लेंगे उसे उतनी ही जल्दी पीएचडी की डिग्री मिल जाएगी। यानी आपको बुक लिखने के लिए कहा जाता है, रिसर्च वर्क दिया जाता है, तो छः साल का अंतिम समय होता है। तो आप इस समय में चाहे तीन साल में, चार साल में, पाँच साल में, जब भी आप अपने रिसर्च को वर्क को कंप्लीट कर लेते हैं, आपकी पीएचडी भी कंप्लीट हो जाती है और आपको डिग्री भी मिल जाती है। पीएचडी की पढ़ाई के बाद उम्मीदवार को यानी स्टूडेंट्स को कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ में बच्चों को पढ़ाने का मौका मिलता है। इसके अलावा अगर वो किसी जॉब के लिए अप्लाई करता है तो उसे वहाँ भी काफ़ी अच्छी पोस्ट भी मिल जाएगी। हमारा चौथा करियर ऑप्शन है बैचलर ऑफ सोशल वर्क यानी बी एस डब्ल्यू। अब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका मतलब सोशल वर्क करने में बहुत ज़्यादा रुझान होता है, लेकिन वो समझ नहीं पाते कि मतलब आखिर ऐसा क्या करें जिससे हम सोशल वर्क में आ सके। बहुत सारे एन जी ओज मतलब एन जी ओ, बहुत सारे एन जी ओ हैं जो ये काम कर रहे हैं। तो दोस्तों एम ए के बाद भी ऐसे स्टूडेंट जो सोशल वर्कर बनना चाहते हैं वे बी एस डब्ल्यू की पढ़ाई कर सकते हैं। ये पढ़ाई पूरे तीन साल की होती है जिसमें सोशल वर्क के बारे में विशेष ज्ञान दिया जाता है। Other courses after M A, तो अभी तक बताए गए मुख्य कोर्सेज के अलावा ऐसे बहुत से सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और डिग्री कोर्स भी हैं जिसे एम ए के बाद किया जा सकता है। जैसे रेडियो जॉकी डिप्लोमा कोर्स यानी D R P M, D R J, यानी आप एक रेडियो जॉकी भी बन सकते हैं, इसका डिप्लोमा कोर्स होता है। होटल मैनेजमेंट, आप होटल मैनेजमेंट का कोर्स भी कर सकते हैं। Master of business administration M B A कर सकते हैं। Bachelor of law L L B भी कर सकते हैं। Post graduation diploma in management यानी पी जी डी एम, आप ये भी कोर्स कर सकते हैं। ट्रैवल एंड टूरिज्म कोर्स, इसका भी आप डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। जर्नलिज्म कोर्स यानी mass media, event management course, interior designing course, fashion designing course आदि भी आप कर सकते हैं। एमए के बाद Government Job प्रिपरेशन, अगर एमए के बाद आप बैंक में नौकरी करना चाहते हैं तो बैंक क्लर्क या बैंक पीओ की तैयारी करें, जिसके फॉर्म आते रहते हैं समय समय पर। अगर आप रेलवे में नौकरी करना चाहते हैं तो आरआरबी ग्रुप डी या RRB NTPC assistant station master आदि की तैयारी कर सकते हैं। एमए के बाद अगर भारत के डिफेंस सर्विस में जाना चाहते हैं तो आप NDA, CDS, CAPF, IAF आदि एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं। तरह तरह के कोचिंग संस्थाओं में इन कोर्सेज़ की तैयारी कराई जाती है। अगर आप आईएएस या पीसीएस बनने का सपना देखते हैं तो एमए के बाद सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन यानी सीएसई की तैयारी भी कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इसी तरह से आप जिस भी फील्ड में सरकारी नौकरी करना चाहते हैं उससे जुड़े कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन शुरू कर दें। M. A के बाद घर बैठकर ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग के माध्यम से आप किसी भी Government Job की तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन शुरू करने से पहले यह ज़रूर जांच लें कि आप उस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल है या नहीं, क्योंकि हर एग्ज़ाम का एक एलिजिबल क्राइटेरिया होता है। अब बात करते हैं M. A के बाद Career Opportunities और जॉब्स के बारे में। M. A करने के बाद सरकारी और प्राइवेट दोनों फील्ड में बहुत सी जॉब्स हैं, लेकिन वो जॉब आपको मिलेगी या नहीं इस बात पर निर्भर करता है कि आपने कहाँ से और किस सब्जेक्ट से M. A किया है। यानी आप जिस सब्जेक्ट से M. A करेंगे उसके हिसाब से ही आपकी जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेगी। तो अगर आपको एक से ज़्यादा अधिक भाषाएँ और बोलियाँ आती हैं तो M. A करने के बाद आप ट्रांसलेटर की नौकरी कर सकते हैं। कंटेंट राइटर जॉब यानी After M. A, अगर आपको लिखने का शौक़ है तो आप M. A के बाद कंटेंट राइटर के रूप में भी करियर शुरू कर सकते हैं। कंटेंट राइटर का काम होता है किसी भी विशेष टॉपिक से जुड़ी जानकारी को इकट्ठा करके लिखना। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, लोग कंटेंट लिखते हैं तरह तरह की यूट्यूब पे यानी अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे वीडियोस भी डालते हैं, तो कंटेंट राइटर की अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है। तो अगर आपका रुझान कंटेंट लिखने में है, आप उतना सोच पाते हैं, तो आप ये जॉब को ज़रूर करिए। स्कोप है कंटेंट राइटर के जॉब में। अगर आप किसी कंपनी के साथ जुड़कर कंटेंट राइटर का काम करते हैं तो सालाना ढाई लाख से पाँच लाख तक कमा सकते हैं। After M. A teacher job, M. A की पढ़ाई करने के बाद आप प्राइवेट स्कूल और कोचिंग में बच्चों को पढ़ा सकते हैं। स्कूल या कोचिंग में पढ़ाकर आप लगभग तीन लाख से पाँच लाख रुपए सालाना कमा सकते हैं। इसके अलावा आप खुद की कोचिंग सेंटर खोलकर ज़्यादा पैसे भी कमा सकते हैं। आफ्टर पेंडेमिक कोचिंग तो उतना ज़्यादा नहीं चल पा रही है, लेकिन फिर भी अगर आपका ये सपना है तो आप इसे ज़रूर करें। After M. A customer care executive job, अगर आपकी राइटिंग और कम्युनिकेशन यानी बोलने की स्किल बहुत अच्छी है तो आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज है तो आप कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आजकल अलग-अलग इंस्टीट्यूट कोचिंग में कॉल सेंटर की जॉब बहुत आसानी से आपको मिल जाती है। आराम से आप आठ से दस हज़ार तक कमा सकते हैं। बस आपकी कम्युनिकेशन यानी बोलने की स्किल बहुत अच्छी होनी चाहिए, आप अपने कस्टमर को इम्प्रेस कर सके अपनी वार्तालाप यानी अपनी कन्वर्सेशन के द्वारा, तो आप इस जॉब के लिए बेस्ट हैं। अगर आपको इन सभी, आप में ये सभी क्वालिटीज़ पाई जाती है तो आप इस करियर ऑप्शन के लिए बेस्ट हैं। तो दोस्तों, बहुत सी कंपनियाँ ऐसे उम्मीदवार हैं जिनको इस काम का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, यानी फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की जॉब निकलती रहती है, वहाँ ट्रेनिंग भी दी जाती है। बात अगर औसत सैलरी की करें तो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की एक महीने में पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार रुपये तक तनख्वाह भी होती है। अलग-अलग इंस्टीट्यूट अलग-अलग सैलरी ऑफ़र करते हैं जो काफ़ी अच्छी रहती है। बस आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। ये एक बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है आज के पेंडेमिक के दौर में।
Career as a social worker. Bharat में बहुत से लोगों को यह मालूम ही नहीं है कि ये सोशल वर्कर बनकर भी अच्छे पैसे कमा सकते हैं। सोशल वर्कर की पढ़ाई कंप्लीट करके आप कई पोस्ट पर जॉब भी पा सकते हैं और दो से पाँच लाख पर ईयर कमा सकते हैं। अगर आपको सोशल वर्कर की पढ़ाई नहीं की है फिर भी किसी एनजीओ के साथ जुड़कर आप काम कर सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एनजीओ के साथ जुड़कर काम करते हैं, पैसे के लिए नहीं बल्कि दूसरों की मदद के लिए। Career as a photographer. अगर आप फ़ोटो खींचने में माहिर हैं तो M. A के बाद फ़ोटोग्राफ़र बनकर अपने करियर की शुरुआत भी कर सकते हैं। अगर आप किसी कंपनी के लिए फ़ोटो खींचने की जॉब करते हैं तो वो लगभग तीन से आठ लाख रुपए सालाना कमा सकते हैं। आपको मिलने वाली सैलरी पूरी तरह से आपके फ़ोटोग्राफी स्किल पर निर्भर करती है। तो दोस्तों, आज के सोशल मीडिया के दौर में लोग रील्स बनाते हैं, तरह तरह की वीडियो बना रहे हैं, आ, मतलब कि यूट्यूब पे तो कंटेंट राइटर और job as a customer care executive या फिर करियर एज अ फोटोग्राफर बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है। अगर आपका इन सब में रुझान है तो आप आ, एक चांस तो ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि जॉब मिलने में आसानी हो तो इसके लिए आप फोटोग्राफी का कोई छोटा या सर्टिफिकेट कोर्स भी कर सकते हैं। सर्टिफिकेट मिलने के साथ ही आपकी फोटोग्राफी स्किल और भी ज़्यादा निखर जाएगी और आपको और भी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाएगा। अब बात करते हैं अदर जॉब्स आफ्टर M A. तो दोस्तों, इन सब के अलावा आप Myntra, Flipkart, Amazon, Tata, T C S, Reliance, Snapdeal आदि बड़ी बड़ी कंपनियों में निकलने वाली रिक्त पदों के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। समय समय पर ये कंपनियां अपने मतलब जो वहाँ पे वैकेंसी निकलती है उसके लिए फॉर्म्स निकालते हैं। इन कंपनियों में सभी तरह के एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाले लोगों के लिए नौकरी निकलती रहती है। इन नौकरियों को पता लगने के लिए आप इसके अलावा इनकी ऑफिशियल वेबसाइट या यूट्यूब का सहारा भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, M. A के बाद किसी भी विद्यार्थी को अपनी सुविधा अनुसार पढ़ाई, Government Job की तैयारी या प्राइवेट जॉब करनी चाहिए, क्योंकि आपने इतनी क्वालिफिकेशन तो पूरी कर ली है कि आप जॉब कर सकते हैं। तो, तो हम उम्मीद करते हैं कि हमने आपकी इस सुविधा या M. A के बाद क्या करे का समाधान अपने इस वीडियो के द्वारा कर दिया होगा। लेकिन अगर आप भी अपने दिमाग में M. A के बाद क्या करें से जुड़ी कोई दुविधा बाकी रह जाती है तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बता सकते हैं और हमें फीडबैक दे सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। अपना खूब ख्याल रखिए, अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स के द्वारा मुझे फीडबैक दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए। बाय बाय।